आघ इसंकरर पिछान भी संट सभी दोस्तों का नमस्कार दोस्तों आज इसपी शोल में मैं आपको रो वेस्ट की पैंड कटिंग का बचा हुआ भाग बता हुआ आप इसेपिशोल को ध्यान से देखना पूरा देखना आप दूसरे पार्ट को देखते नहीं है इसलिए आपको दिक्कत होती है आपको प्रेशानी होती है तो चलिए एपिशोड शुरू करते हैं यहां से हलका सा यह आपको सेख देना है यह हमने सीधे निशान लगा लिए और यह इस तरह से बाहर निकालके हमने मोरी काटनी है अब यह निशान लगा लिए अब जहां से आप यह देख लीजिए कि आपकी ज्यादा सेफ वाली पट्टी काम करती है या कम सेफ वाली यह आप देखेंगे यह देखें यह आपकी ज्यादा सेफ वाली पट्टी बिल्कुल सही काम करेगी और इसको यह देखिए यह ज्यादा वाद सेफ वाली पट्टी से हमने यह निशान लगाए हैं अब ये इसकी कमर है 34 इंच अब यहां से साड़े आठ इंच तो ये इसकी कमर होगी 14 इंच ये इक इंच का ये दबाव हो गया दोनों तरफ ये यहां पे आपके फलाई थी अब ये इससे ये फलाई का ये लगा सकते हैं ये देखिए ये इतना तिर्चा है लेकिन ये तिर्चा चल जाएगा जहां से गोलाई अगर ज्यादा फूल गया तो यहां से ये नहीं चलेगी कमर है इसकी 34 अब देखिए अब इसका सामना हमने कितना डाउन करना है देखिए लोवेस्ट की पैंट है तो सामना हमने कम सेफटी पट्टी लेना है और ये मैं हर पैंट में बताता हूँ कि आपको तीन सूथ ये आदा इंच तो आपको डाउन करना ही करना है चाहे पेट हो या ना हो आपको तीन सूथ ये आदा इंच ये डाउन करके चलना है अब मैं इसका सामना काट देता हूं और बैक भी बताता हूं अब इसकी बैन का फ्रंट हो गया अब इसकी बैन का फ्रंट हो गया अब यहां से जो हमने गुलाई देता हूं अब यहां से जो हमने गुलाई इससे हम एक सीधा निशान लगाएंगे यह सीधा निशान भी बहुत जरूरी होता है इसके लिए मैंने स्पैसल एक वीडियो बनाया था चाहिए यह हम सीधा निशान लगाएंगे अब यह सीधा निशान हम क्यों लगाते हैं मैं यह भी बता देता हूं यह सीधा निशान हम क्यों लगाते हैं यह भी मैं आपको बता देता हूं यह सीधा निशान अगर हम नहीं लगाएंगे तो यह आपकी क्रीज बाहर निकल जाएगी तो यह हमने एक दो सूथ का या तीन सूथ का एक सीधा निशान हमने यह लगाना पड़ता है इस निशान पर हम जोड़ेंगे तो यह देखिए यह पैंट हमारी इधर से ऊपर आ जाती है तो यह क्रीज हमारी इस निशान लगाने से क्रीज हमारी बढ़िया बैठती है अब ये आदा इच नीचे ये हमने बैक का निशान लगाना है ये हमारा घुटना हो गया और ये हमारी मोरी होगी यहां से हमने डेड़ इंच ये डेड़ इंच और मोरी का डेड़ इंच और यहां से हमने तीन इंच क्योंकि हमने मिडियम है ये अगर हमारी टाइड फिटिंग होती तो हम यहां से डाई इंच रखते लेकिन मीडियम में तीन इंच और लूज फिटिंग में साड़े तीन इंच ये आपने बैक बढ़ा के लिखनी है अब वहुत से लोग पूछते हैं जी हम यहां से कितना बढ़ा के रखें तो यह उनके लिए मैं फिर दुबारा बता देता हूं टइट फिटिंग में 6 inch, medium फिटिंग में 3 inch, और loose फिटिंग में 3.5 inch और बहुत loose फिटिंग हो तो आप 4 inch भी रख सकते हैं ये जा आप जितनी seat उसको seat बहुंते हैं, ये seat आप बैक की जितनी लंबी रखते हैं उतनी फिटिंग आपकी अच्छे आएगी तो यह medium fitting है हमने इसको तीर इंच ले लिया है और यह ज्यादा सेव की पट्टी से आप यह देखिए आपको कहाँ आपकी पट्टी काम करती है यह यहाँ पर आपकी सेफ फर्स क्लास आती है यह आपकी सेफ होगी अब बहुत लोग यह कहते है जो बिचारे beginner है जो नए सीखने वाले वह कहते है जी आपने सामने में तो दबाव दिया नहीं तो जो सामने का और बैक का दोनों का दबाव यह जो डेड़ इंच हम लेते हैं यह हमारा सामने और बैक दोनों साइड का दबाव होता है यह 1.5 इंच और यह जो फाल्तु लिया है यह जो 1.5 इंच फाल्तु है यह हमारी सीट का चलने फिरने के लिए हम जब कदम आगे बढ़ाते हैं उसके लिए यह हमारी लूजिंग होती है तो इसलिए यह 3 इंच लिया है 1.5 इंच मार्जन यहां पर दोनों साइड का सामने का भी और बैक का भी दोनों का यह मार्जन होता है अब अब देखिए हमने यह 3 सूथ यह 3 सूथ सामना उठाया है यह हमारा सामने का निशान है हमने जो बैक उठानी है वो इस निशान से उठानी है डाउन वाले निशान से निशान से निशान है हमने जो हमारा सामने का निशान उसी निशान से बैक उठानी है तो यह 3 सूथ डाउन के है तो 3 सूथ उपर यह बैक उठाने का निशान और यह हम एक इंच यह बैक उठा जान हो गया। अब हमने कमर हमारी 34 तो ये तीन सूथ ज़्यादा रखा था ये तो आगया। बेक का दबाओ आएगा। इसका दबाओ हमने हैं से काटा हुआ है। ये तीन सूथ बेक का दबाओ, साइ़ आठ इसकी कमर यह साइ़ आठ कमर होगी और ये एक इंच की डट यहाँ जो डट डलेगी वो एक इंच की डट अब ये हमने सीट का निशान ये देखिए कैसे लगाना है यहाँ से यह हमारा सीट का निशान हो गया अब यह कैसा निशान है यहां से हमने आदा इंच यह जो निशान है इस से हमने आदा इंच यह टेपर किया है यह देखिए यह हमने यहां से मिला के और यह आदा इंच हमने टेपर कर दिया है यह आदा इस्टेपर कर दिया है और यह हमारा सीट का निशान आ गया है यह हमारा सीट का निशान आ गया है और यह हमारी सीट की गोलाई अब बहुत से लोग यह कहते हैं सीट की गोलाई हमें कहां तक देनी सीए देखिए सीट की गोलाई आपको यहां से यहां से करीब तीन साड़े तीन इंच से आपने गोलाई शुन कर देनी है तीन इंच पे अगर छोटे साइज है तो तीन इंच पे भी कर सकते हैं लेकिन यह साड़े तीन पे आप इसकी गोलाई यहां से शुन करेंगे तो यह आपकी गोलाई बहुत अच्छी आएगी, यह देखिए, यह आपकी सीट की गोलाई आगी, अब एक कोमेंट और भी आई थी, कि हम यहां की फाग की गोलाई कहां से शुरू करें, देखिए जितना आपका यह फाग है, यह पौने दो इंच का आपने फाग रखा है, त जितना ही हम यहां से उपर से अपनी यह फाग की गोलाई शुरू कर सकते हैं, ज्यादा गहरी नहीं होती है, इसलिए आप मान लो अगर दो सूस उपर से भी करते हैं, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ने तो जितना फाग, उतनी उपर से आपकी गोलाई, यह एक फर्मुला ह ऐसे ही बैक का है, ऐसे ही बैक का है, कि आपने यहां से यह तीन इंच की लूजिंग ली है, यह देखिए, यह आपने तीन इंच की लूजिंग ली है, तो यहां से भी आप, यहां से भी आप, तीन इंच पर आप गोलाई दे सकते हैं, यह साड़े तीन पर भी दे सकते हैं, अगर आपकी सीट की गोलाई ठीक नहीं आ रही है तो आप साड़े तीन पर भी दे सकते हैं लेकिन जितनी आप यहां से करेंगे उतनी आप यहां से भी गोलाई शुरू कर सकते हैं ये दो-तीन बार कमेंट आईए मेरे पास तो इसलिए मैंने ये दोनों चीज़े के कटिंग रोग के बताईए आपको ये आपकी डट ये एक इंच की डट और ये आपकी बैक पॉकेट यहां से बैक पॉकेट का निशान हमें कम से कम पॉने दो इंच नहीं तो दो इंच सवा दो इंच इतना हैवी साइज होगा उतना भी बढ़ता से लाजाएगा तो ये मीडियम साइज है तो आप दो इंच इससे दूर कीजिए और ये साड़े चार की कम से कम ये आप पॉकेट लगाईए ये यहां की दूरी का हिसाब है पॉने दो इंच देखिए छोटे साइज है तो आप देड़ इंच भी दूरी कर सकते हैं थोड़े से ज्यादा साइज में आप पॉने दो कर सकते हैं और ये जो 38, 49, 40 हिप है उसमें आप दो इंच भी इधर से ले सकते हैं ये जो डट होती ह ये कभी pocket के center में नहीं होनी चाहिए, center से इधर होनी चाहिए, अगर आप ये center में डट डाल देंगे, तो जब आप ये काज करेंगे, ये जब काज होगा, तो वो इस डट पे आ जाएगा, और आपका काज धंग से नहीं हो पाएगा, इसलिए center के काज से डट इधर ही रहनी च यहां भी आपने नीचे तक घुटने तक साइड में पास में दिया आपने दवाव रखना है क्योंकि कभी भी लूज करनी पड़ जाए आगर लूज कर ना भी करेंगे तो भी दवाव होने से पैंट बैठी बैठी रहती है यह आपकी लोवेस्ट की पैंट कम्प्लीट गट गी है तो दोस्तों यह थी लोवेस्ट की पैंट कटिंग मुझे उमीद है आपकी समझ में आ गया होगा झाल